कोरोना महामारी का खतरा एक बार फिर से तेजी से फैलने लगा है और इस बार भी चीन की तरफ से ही इसका खतरा बढ़ा है। इसके चलते दुनिया के कई देशों ने चीन से आने वाले लोगों के लिए गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। चीनी यात्रियों के लिए कुछ देशों में घुसने पर आरटी-पीसीआर टेस्ट अनिवार्य हो गया है। इसे लेकर अब चीन भड़क उठा है। न्यूज एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक चीन ने ऐसे ही प्रतिबंधों को अपने यहाँ भी लागू करने की चेतावनी दे दी है, यानी कि चीन में घुसने के लिए इसी प्रकार की गाइडलाइंस माननी पड़ेंगी। चीन अब काफी हाइपर एक्टिव मोड में आ गया है। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग काफी आग बबूला भी हो गए हैं। चीन के विदेश मंत्रालय ने मंगलवार यानी कि तीस जनवरी को कहा है कि कुछ देशों ने चीन के यात्रियों पर जो प्रतिबंध लगाए हैं वो पूरी तरह से बेवजह हैं और इसका कोई वैज्ञानिक आधार ही नहीं है। चीन के विदेश मंत्रालय ने मंगलवार यानी कि तीन जनवरी को कहा कि कुछ देशों ने चीन के यात्रियों पर जो प्रतिबंध लगाए हैं वो पूरी तरह से फिजूल हैं, बेवजह हैं और इसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता माओ निक के मुताबिक चीनी यात्रियों के खिलाफ कोरोना को लेकर जो भी प्रतिबंध लगाए गए हैं वो सिर्फ राजनीतिक कारणों से हैं। उन्होंने इसे लेकर कहा कि चीन भी ऐसे देशों से आने वाले यात्रियों के लिए सख्त प्रतिबंध लगा देगा। पिछले महीने चीन ने ऐलान किया था कि आठ जनवरी से इकोनॉमी को खोला जाएगा और विदेशी यात्रियों के लिए क्वारंटीन नियमों में ढील दी जाएगी, लेकिन अब चीन का रुख एकदम से सख्त हो गया है। चीन में कोरोना संक्रमण बढ़ा तो भारत समेत कुछ देशों ने ट्रैवल गाइडलाइंस में बदलाव कर दिए। इसके तहत चीन, हांगकांग, सिंगापुर, दक्षिण कोरिया और जापान से आने वाले यात्रियों के लिए कोरोना टेस्ट अनिवार्य कर दिया गया। भारत के अलावा अमेरिका, ब्रिटेन और जापान समेत कुछ देशों ने चीन से आने वाले यात्रियों के लिए सख्त निर्देश जारी कर दिए। ऑस्ट्रेलिया और कनाडा ने भी बाद में चीनी यात्रियों के लिए कोविड टेस्ट को अनिवार्य कर दिया। इसी सब के चलते अब चीन आग बबूला हो गया है। चीन ने बदले की आग में सिमिलर गाइडलाइंस को अपने देश में भी जारी करने की घोषणा कर दी है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। इस खबर से जुड़े अपडेट्स जानने के लिए आप देखते रहिए ABPLIVE.